Hello students, welcome to IGNOU buddy. तो देखिए, अभी अभी रिसेंटली IGNOU ने December 2023 term end exam result का अपडेट पब्लिश कर दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको स्टेटस December 29 का दिखाएगा, यानी कि 29 December का यहाँ पर आपको स्टेटस दिखाएगा और टर्म एंड एग्जाम December 2023 का ये फर्स्ट अपडेट IGNOU की तरफ से पब्लिश किया गया है। पूरे ऑलमोस्ट 30 दिन बाद किया गया है ये अपडेट। तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बता चुका हूँ कि IGNOU में नॉर्मली 25 से 30 दिन के अंदर अंदर जो फर्स्ट अपडेट है वो आ जाता है। आपने मेरी वीडियो अगर देखी होंगी तो IGNOU ने 25 दिन के बाद ही अपना जो रिजल्ट है, 30 दिन पूरे नहीं हुए हैं अभी, तो 1 December से आपके पेपर स्टार्ट हुए थे, तो 30 दिन से पहले ही IGNOU ने फर्स्ट अपडेट को पब्लिश कर दिया है टर्म एंड एग्जाम के। और आज के इस अपडेट में उन स्टूडेंट्स का रिजल्ट अपडेट हुआ है जो स्टूडेंट्स ने अर्ली डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट के लिए अप्लाई किया था, और ख़ास तौर से वो स्टूडेंट्स का भी रिजल्ट इसमें अपडेट हो सकता है जिन स्टूडेंट्स ने बिल्कुल स्टार्टिंग में अपना एग्जाम दिया है। यानी कि मान लीजिए आपने अगर 1 December से 5 December के बीच में अपना एग्जाम दिया है तो आपके भी हाई चांसेस होते हैं कि आपका भी रिजल्ट अपडेट हो जाए, क्योंकि आपके रिजल्ट को मतलब कॉपी चेक होने में 20 से 25 दिन लगते हैं। तो होपफुली आपका भी रिजल्ट अपडेट हो गया होगा अगर आपने बिल्कुल स्टार्टिंग में एग्जाम दिया है। अगर नहीं हुआ है तो 2 से 3 अपडेट के बाद आपका रिजल्ट अपडेट होना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन अभी बिल्कुल स्टार्टिंग में उन स्टूडेंट्स का रिजल्ट अपडेट होता है जिन स्टूडेंट्स ने अर्ली डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट के लिए अप्लाई किया होता है। तो अगर आप अपना रिजल्ट चेक करना चाहते हो और अगर आपने अर्ली डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट के लिए अप्लाई किया है तो आप अपना रिजल्ट इस पोर्टल पर आकर चेक कर सकते हो। ये पोर्टल आपको IGNOU के ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप ये लिंक देख सकते हो। यहाँ पर ये लिंक IGNOU ने स्टार्ट कर दिया है December 2023 term end exam result के लिए। तो अगर आपने अर्ली डिक्लेरेशन के लिए अप्लाई किया है या फिर आपने बिल्कुल स्टार्टिंग में एग्जाम दिया है तो आप भी अपना रिजल्ट चेक कर सकते हो। बाकी स्टूडेंट भी अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं अगर उनका रिजल्ट आ गया होगा तो। तो ये एक इम्पॉर्टेंट अपडेट IGNOU की तरफ से आई है आज, इसके बारे में मुझे आपको इन्फॉर्मेशन देनी थी। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगती है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना और IGNOU से रिलेटेड सबसे पहले अपडेट पाने के लिए IGNOU buddy channel को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। So thank you for watching this video, thank you so much.